नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Shubh Mangal में। दोस्तों, चैत्र नवरात्रि की शुरुआत हो चुकी है। चैत्र नवरात्रि 22 मार्च 2023 से शुरू हुए हैं। इसका समापन 30 मार्च 2023 को होगा। हम चैत्र नवरात्रि में माता रानी जी के नौ अलग-अलग स्वरूपों की पूजा पाठ करते हैं। पहले दिन माता शैलपुत्री जी की पूजा की जाती है, दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी जी की पूजा की जाती है, तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा जी की पूजा की जाती है, चौथे दिन माँ कुष्मांडा जी की पूजा की जाती है, पांचवें दिन माता स्कंद माता जी की पूजा की जाती है, छठे दिन माँ कात्यायनी जी की, सातवें दिन माँ कालरात्रि जी की, आठवें दिन माँ महागौरी जी की और नौवें दिन माता सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। एक बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, जिस व्यक्ति ने भी चैत्र नवरात्रि के दौरान पूजा पाठ कर ली, उस व्यक्ति को माता रानी जी का वो आशीर्वाद और वरदान मिलता है जिसके बाद उस व्यक्ति के जीवन से हर प्रकार के कष्ट, दुख, समस्याएं, परेशानियां जड़ से नष्ट हो जाती हैं और उस व्यक्ति की हर मनोकामना अवश्य पूरी होती है। दोस्तों, हमारे हिंदू शास्त्र में साफ-साफ लिखा हुआ है कि एक साल में चार नवरात्रि पड़ती है। एक शारदा नवरात्रि, दूसरी चैत्र नवरात्रि और दो गुप्त नवरात्रि होती है। चैत्र नवरात्रि एक ऐसी नवरात्रि होती है जिस दौरान माता रानी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होती हैं। माता रानी जी चैत्र नवरात्रि में स्वर्ग से धरती पर नाव में सवार होकर के आती हैं। कहा गया है कि इस दौरान माता रानी जी की कोई भी व्यक्ति अगर हल्की सी भी पूजा साधना किया करे, साक्षात उसको माता रानी जी का वरदान और आशीर्वाद मिलता है। इसलिए आप लोग ने देखा होगा कि चैत्र नवरात्रि के दौरान बहुत से लोग व्रत रखते हैं, पूजा पाठ करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें, चैत्र नवरात्रि के दौरान जिस व्यक्ति ने भी देवी माता रानी जी के सामने थोड़े से भी उपाय कर लिए, माता रानी जी के सामने थोड़ी सी भी पूजा पाठ कर ली, उसको माता रानी जी का आशीर्वाद और वरदान मिलेगा। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस नवरात्रि के दौरान आप कौन से छोटे-छोटे सरल से उपाय हैं जिनको अगर कर लेते हैं तो आपके जीवन में जो भी आपकी मनोकामना है, जैसे अगर आप नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं तो कैसे आपकी नौकरी लग सकती है, आपका बंद पड़ा व्यापार कैसे चल सकता है, आप किसी बीमारी से ग्रसित हैं तो कैसे आपको उससे मुक्ति मिल सकती है, आपके घर की बरकत रुक गई है, आपके घर की बरकत कैसे होगी, आपका रुका हुआ धन आपको कैसे मिलेगा, आपके जीवन में कैसे धन आएगा, कैसे धन आने के रास्ते खुल जाएंगे चैत्र नवरात्रि में थोड़े से सरल उपाय करके। इस वीडियो में हम आपको उन सारे उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं दोस्तों, जो हमारे धर्मशास्त्र में लिखे हुए हैं। और इन उपायों को सिर्फ आपने इस चैत्र नवरात्रि के दो या चार दिन ठीक तरीके से कर लिया, अपना थोड़ा सा दो चार मिनट देकर इन उपायों को कर लिया, मान के चलिए कि अवश्य ही माता रानी का आशीर्वाद आपको मिलेगा, साथ ही वरदान भी मिलेगा और आपकी जो भी मनोकामना होगी वो अवश्य ही पूरी होगी। क्योंकि हम आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं, माता रानी जी चैत्र नवरात्रि के दौरान बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होती हैं। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा, चैत्र नवरात्रि एक ऐसी नवरात्रि है, इस दौरान कई लोग उनका व्रत रखते हैं, पूजा पाठ करते हैं, फिर भी माता रानी जी उनसे रूठ जाती है। क्योंकि देखिए, एक बात कही गई है हमारे धर्मशास्त्र में, अगर आप पूजा पाठ नहीं करते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन अगर आप पूजा पाठ गलत तरीके से करते हैं तो आपको देवी देवताओं का रुष्ट रूप देखना पड़ेगा।
चैत्र नवरात्रि के दौरान भी कुछ लोग ऐसे ही गलतियां कर देते हैं। वह पूरी पूजा पाठ सही तरीके से करते हैं, लेकिन जाने अनजाने में कुछ ऐसी गलतियां हो जाती हैं जिससे माता रानी जी रुष्ट हो जाती हैं। हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि चैत्र नवरात्रि के दौरान आपको ऐसी कौन सी गलतियां छोटी छोटी सी जो आपको नहीं करनी चाहिए ताकि माता रानी की आपसे रुष्ट ना हो और आपकी पूजा संपन्न हो जाए। दूसरी तरफ आपको हम छोटे छोटे से वो उपाय बताएंगे जिन उपाय को अगर आप कर लेते हैं इस चैत्र नवरात्रि के दौरान तो मान के चलिए अवश्य ही माता रानी जी का वो आशीर्वाद और वो वरदान आपको मिलेगा कि आपकी हर मनोकामना, हर इच्छा पूरी हो जाएगी। इसलिए अगर आप भी चाहते हैं कि माता रानी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा हो, कभी भी आपको किसी भी कठिनाइयों का सामना ना करना पड़े, माता जी आपके घर पर वास करने आए और आपके घर की बरकत हो, आपके घर के प्रत्येक लोग हमेशा रोग मुक्त रहे, हमेशा स्वस्थ रहे, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय माता दी, जय माता रानी। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि चैत्र नवरात्रि के दौरान आपको वो कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो भूल कर भी नहीं करनी है। फिर आपको हम वीडियो में बताएंगे कि आपको वो कौन से छोटे-छोटे से उपाय हैं जिनको आपको करना है ताकि आपको माता रानी जी का वरदान मिल सके। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि दोस्तों नवरात्रि में पूजा के दौरान महिलाओं को कभी भी खुले बाल रख करके माता रानी जी की पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए। कोई भी महिला अगर खुले बाल रख करके पूजा पाठ करती है तो ये शुभ नहीं माना जाता है। दूसरा, नवरात्रि की पूजा के दौरान कभी भी तुलसी, आंवला, मदार के फूल का आपको प्रयोग नहीं करना है। इन तीनों चीज को वर्जित माना गया है। तीसरा, आपको नवरात्रि के दौरान इस चीज का ध्यान रखना होगा कि नहाने धोने के बाद आप सूखे वस्त्र धारण करें। देखा गया है कि नवरात्रों की पूजा करने के लिए लोग जल्दी से नहा लेते हैं और गीले कपड़े का धारण कर लेते हैं। ये बहुत ही अशुभ माना गया है। कृपया करके सूखे कपड़ों का धारण करें, तभी पूजा पाठ और आरती करें। चौथा, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि माता रानी जी की पूजा पाठ में कभी भी लोहे की थाली और प्लास्टिक की थाली का इस्तेमाल ना करें। देखिए, लोहे की थाली तो माता रानी जी की पूजा में की ही नहीं जाती इस्तेमाल। दूसरी तरफ प्लास्टिक की थाली जो होती है इसके बारे में कहा गया है कि इसमें हड्डियों की राख तक मिली होती है एलिमेंट के द्वारा, तो आपको इन दो चीजों से बचना होगा। पांचवा, आपको माता रानी जी की पूजा में इस बात का अवश्य ही ध्यान रखना होगा कि जो भी आप लौंग का इस्तेमाल कर रहे हैं, बिल्कुल सही सुना आपने, लौंग जो होती है वो फूल वाली लौंग का इस्तेमाल करना है। और होता क्या है देखिए दोस्तों कि माता रानी जी की पूजा में अगर लौंग का इस्तेमाल किया जाए तो कहा गया है कि वह पूजा बहुत ही जल्दी सिद्ध हो जाती है। लेकिन लोग गलती क्या कर देते हैं, लोग टूटी फूटी लौंग का इस्तेमाल करते हैं या ऐसी लौंग का इस्तेमाल करते हैं जिसमें फूल ना निकला हो। तो आपको इस बात का अवश्य ही ध्यान रखना है कि आप ऐसी लौंग का इस्तेमाल ना करें। माता रानी जी की पूजा में जो फूल वाली लौंग हो, पूरी लौंग हो, उसका इस्तेमाल करें। छठा, आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि दोस्तों माता रानी जी की पूजा में किसी भी टूटी फूटी वस्तु का इस्तेमाल मत कीजिए, वरना आपकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाएगी। दोस्तों, अब आपको जो हम बताने जा रहे हैं इस बात का जरा ध्यान रखिएगा कि जो नारियल है वो हिंदू धर्म में मान सम्मान समृद्धि का सूचक माना गया है। नारियल को हिंदू धर्म में सफल भी कहा जाता है और नारियल को हिंदू धर्म में श्री नाम से भी बुलाया जाता है, यानी कि श्रीफल। हर मांगलिक कार्य में नारियल का अवश्य इस्तेमाल किया जाता है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। माता रानी जी की पूजा में नारियल का इस्तेमाल करेंगे, वह जटा वाला नारियल होना चाहिए और पानी वाला होना चाहिए। गलती से भी माता रानी जी की पूजा में हरे नारियल का इस्तेमाल मत कीजिएगा। आठवां, आपको इस बात का अवश्य ध्यान रखना है कि माता रानी जी की पूजा में आपको तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल गलती से भी नहीं करना है। हम आपको पहले बता चुके हैं, तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल माता रानी जी की पूजा में वर्जित माना गया है। नवा, आपको इस बात का ध्यान रखना है, माता रानी जी की पूजा में आपको सफेद फूल इस्तेमाल नहीं करने, क्योंकि माता रानी जी की पूजा में हमेशा लाल फूलों का इस्तेमाल किया जाता है। दसवां, हमारे हिंदू धर्म में साफ साफ बताया गया है कि नवरात्रि के दौरान आपके दरवाजे पर कोई भी भिक्षुक आता है उसको खाली हाथ जाने मत दीजिएगा, उस भिक्षुक के हाथ कुछ न कुछ अवश्य ही रख दीजिएगा। कई लोग क्या करते हैं कि भिक्षुक को भगा देते हैं, ये बहुत बड़ा पाप माना जाता है। नवरात्रि के दौरान जितनी भी हो सके आपके दरवाजे पर अगर कोई भिक्षुक आए तो उसको कृपया करके कुछ न कुछ अवश्य ही दान कर दीजिएगा। अभी तक हमने आपको बताया कि नवरात्रि के दौरान वो कौन सी गलतियां हैं जिसे आपको भूलकर नहीं करनी चाहिए। अब आपको हम बताएंगे कि चैत्र नवरात्रि के दौरान आपको वो कौन से ऐसे उपाय करने चाहिए जिन उपाय को अगर आप कर लेते हैं तो अवश्य ही माता रानी का आशीर्वाद मिलेगा, वरदान मिलेगा और आप अपने जीवन में बहुत आगे जाएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जय माता जी लिख दीजिए। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि माता रानी जी का आशीर्वाद आपको मिले, माता रानी जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, तो आपको इस बात का अवश्य ध्यान रखना है, माता रानी जी की पूजा में अगर आप लाल वस्त्र धारण करते हैं ये बहुत ही ज्यादा शुभ माना गया है। दूसरा, हमारे धर्म शास्त्र में साफ साफ लिखा हुआ है कि माता रानी जी की पूजा में अगर सीताफल अर्पित किया जाए तो इससे आपको माता रानी जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। देखिए, अगर आप व्रत रखते हैं नौ दिन का तो प्रतिदिन सीताफल का सेवन अवश्य ही किया करें, ये बहुत ही ज्यादा शुभ है। और दूसरा, माता रानी जी की पूजा में अगर सीताफल अर्पित किया जाए तो इससे आपको भौतिक सुखों की प्राप्ति हो। तीसरा, अगर आप चाहते हैं कि आपके परिवार के लोग हमेशा सदा बाहरी लोगों से बचे रहें, या मान लीजिए आपका कोई ऐसा शत्रु है जो आपके पीछे पड़ा हुआ है, आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है, तो आपको क्या करना है कि माता रानी की पूजा में आपको छोटा सा त्रिशूल खरीद के लाना है। इसे नौ दिन अपने घर पर पूजा करने वाले स्थान पर स्थापित करें। नौ दिन बाद इस त्रिशूल को किसी भी माता रानी जी के मंदिर में दान कर देना। अगर आप इतना कर देते हैं तो मानकर चलिए आपके जो लाखों शत्रु हैं जो आपके खिलाफ खड़े हैं वे आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। पांचवा, इस बात का ध्यान रखिएगा, जब भी माता रानी जी की पूजा आप करें तो वहां पर गंगा जल का जरूरी छिड़काव कर लें, ये बहुत ज्यादा शुभ माना गया है। अब जो आपको बताना है थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन से दरिद्रता हमेशा दूर रहे, दरिद्रता कभी आपके पास न आए, तो इस बात का विशेष ध्यान करके रखिएगा कि माता रानी की अगर आप पूजा पाठ करते हैं तो आपको प्रत्येक दिन किसी न किसी गरीब को मंदिर के बाहर बैठे भिखारी को कुछ न कुछ दान करना है। अगर आप 9 दिन ये करेंगे तो मान के चलिए आपके ऊपर दरिद्रता कभी नहीं आएगी और आपके ऊपर कोई दरिद्रता थी तो वो भी चैत्र नवरात्रि के बाद हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। ये जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं ये मनोकामना पूर्ति का उपाय है। ये उपाय अगर हम करते हैं तो अवश्य ही माता रानी का आशीर्वाद आपको मिलेगा। जो भी आपकी मनोकामना अवश्य है वो पूरी होगी। तो एक बात का ध्यान रखें, मनोकामना पूर्ति के लिए माता रानी जी के आगे हम गुड़हल के फूलों का इस्तेमाल करते हैं। सातवें दिन मतलब सप्तमी को अगर आप 21 गुड़हल के फूल की लाल धागे से माला बना करके माता रानी जी को पहनाते हैं, उसके बाद अपनी मनोकामना बोलते हैं तो अवश्य ही आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। माता रानी के आशीर्वाद से जो भी आपकी मनोकामना होगी वो इस चैत्र नवरात्रि में पूरी हो जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।